चलिए बच्चों, बहुत बहुत स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल AnitaShikshaa पे। आज हम करेंगे आपकी टेंथ क्लास की वर्कशीट नंबर वन। अब डेली आप लोगों को एक वर्कशीट में शेयर करने वाली हूँ जिससे आपको एग्ज़ाम्स के लिए बहुत हेल्प मिलने वाली है और हो सकता है कि इनमें से कुछ क्वेश्चंस आपके सेम टू सेम एग्ज़ाम में रिपीट भी हो जाएं। चलिए स्टार्ट करते हैं वर्कशीट नंबर वन, जो आपकी फर्स्ट जो बुक है फर्स्ट फ्लाइट, उसका लेसन नंबर वन है अ लेटर टू गॉड, उसमें से है। तो सबसे पहले मैं आपको एक बार दिखा देती हूँ कि इस, इस वर्कशीट में हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं। यहाँ पर देखिए आपको एक पैसेज दिया हुआ है और क्वेश्चन है read the following paragraph and answer the questions given below. यानी इस पूरे पैराग्राफ को पढ़ के आपको और इस इन क्वेश्चंस के आंसर्स करने हैं। तो हम पहला जो पैराग्राफ है उसको पढ़ लेते हैं और उसके बाद में देखिए बच्चों इसमें से क्वेश्चंस दिए हुए हैं। यहाँ पे, यहाँ पे ये सारे क्वेश्चंस हमें इस पैराग्राफ को पढ़ना है, तो ये पैसेज की तरह ही है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम अपने पैराग्राफ को। It was during the meal that just as Lencho had predicted big drops of rain began to fall in the north east, huge mountains of clouds could be seen approaching. The air was fresh and sweet. The man went out for no other reason than to have the pleasure of feeling the rain on his body, and when he returned he exclaimed, These aren't raindrops falling from the sky, they are new coins. The big drop are 10 cent pieces and the little ones are 5. तो बच्चों ये जो पूरा है इसको हमने पढ़ लिया। अब हमें इसी को पढ़ने के बाद में इसमें से कुछ नीचे प्रश्न दिए गए हैं जिनके उत्तर लिखने हैं। तो पहला जो क्वेश्चन है उसको आप देखिए। तो चलिए देखते हैं first question. The word similar in meaning of the word started. Started के जैसा ही दूसरा जो वर्ड है वो होगा बिगेन, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी। सेकंड देखिए, the one word for the group of words to say that something will happen in future, यानी कुछ भविष्य में होने वाला है उसका जब अनुमान लगाया जाता है तो उसको हम बोलते हैं प्रिडिक्ट करना। तो यहाँ पे ऑप्शन जो बी है वो आपका सही है, तो यहाँ पे आपको लिखना है ऑप्शन बी। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। Here huge mountains of clouds means, यहाँ पर ह्यूज माउंटेन ऑफ क्लाउड्स से क्या मतलब है? तो, तो यहाँ पर इसका मतलब है very large and dark clouds, यानी बहुत बड़े-बड़े और काले जो बादल थे उनके लिए उनको माउंटेन के साथ कंपेयर किया गया है और ऐसा कहा गया है कि बहुत बड़े जो बादल हैं वो माउंटेन की तरह लग रहे हैं। नेक्स्ट देखिए, to whom did Lencho write the letter. Lencho ने पत्र किसको लिखा? Lencho wrote the letter to the God. Next question देखिए, where did he go to mail the letter. Mail करने के लिए वो कहाँ गया? He went to the post office to mail the letter. Next देखिए question number 6, find the object for which the following metaphor are used and write them before in the blanks. यानी कि ह्यूज माउंटेन्स किसके लिए यूज़ किया गया है बच्चों? ह्यूज माउंटेन्स जो है वो क्लाउड्स के लिए यूज़ किया गया है। और न्यू कॉइन्स किसके लिए कहा गया है? न्यू कॉइन्स रेन ड्रॉप्स के लिए कहा गया है, जो बरसात की जो बूंदें हैं उनके लिए कहा गया है। नेक्स्ट देखिए, अब ये जो सेवेंथ क्वेश्चन है इसको आप ध्यान से पढ़िए और उसके बाद में आपको इसका आंसर करना है। मैं आपको समझा देती हूँ। Imagine you went to a sweet and snack shop, कि कल्पना कीजिए कि आप एक मिठाई और स्नैक्स की दुकान पे गए हैं, एंड परचेज 4 समोसा, और वहाँ से आपने 4 समोसे खरीदे। The shopkeeper wrap them in a packet, और जो दुकानदार था उसने उसको एक पैकेट में डाल के दे दिए। When you eagerly open it at home, यानी घर पहुँचने के बाद जब आपने बड़ी उत्सुकता से उसको खोला, you found, आपने देखा आपने कि उसके अंदर only 2 samosas in that packet, कि उस पैकेट में तो सिर्फ 2 ही समोसे थे। What will be your reaction to it, उसको देख के आपका किस तरह का रिएक्शन होगा, यानी आपकी प्रतिक्रिया क्या होगी। Write in 10 to 20 words, 10 से 20 शब्दों में आपको इसका आंसर लिखना है। तो बच्चों जब इस तरह का क्वेश्चन आता है तो मैक्सिमम चीज़ें तो आपको जो दिया हुआ होता है ना उसमें से ही मिल जाती हैं। जैसे मैं आपको समझाती हूँ, मैंने सिर्फ यहाँ पर यही जोड़ा है टुडे I went, है ना, टुडे I ही जोड़ा है क्योंकि यहाँ पे जो यू है उसकी जगह हम यहाँ पे आई कर देंगे। बाकी went to a sweet and snack shop and purchase 4 samosas, ये बिल्कुल सेम टू सेम ऐसे लिखा। I went to the sweet and snack shop and purchase 4 samosas, आगे का भी ऐसे ही लिखा है। The shopkeeper wrap them in a packet and I came home. When I eagerly opened it at home I found only 2 samosas in that packet. तो यहाँ तक तो बिल्कुल सेम टू सेम ही है। उसके आगे जो मैंने चेंज किया है वो मैं आपको बता देती हूँ। फिर मैं कंटिन्यू किया है कि आई ईगरली ओपनड इट, मैंने बड़ी उत्सुकता से उसको खोला, एट होम घर आने के बाद I found only 2 samosas in that packet, उस पैकेट में मुझे सिर्फ 2 समोसे मिले। सो आई वॉज अपसेट, तो मैं थोड़ा सा अपसेट हो गया। And I went back and told the shopkeeper that I paid for 4 samosas, तो मैं दोबारा वापस से गया दुकानदार के पास और उसको कहा कि मैंने तो 4 समोसों के पैसे दिए थे। And he packed only 2, और आपने दो ही पैक किए। The shopkeeper was a nice man, जो दुकानदार था वो अच्छा आदमी था। सो ही फेल्ट सॉरी, उसको थोड़ा बुरा लगा कि उससे गलती हो गई। And he gave me two more samosas, और उसने मुझे दो समोसे दे दिए। And I came back home and enjoyed samosas with chutney, और मैं घर आ गया और मैंने वो समोसे चटनी के साथ एंजॉय किए। तो बच्चों इस तरह से थोड़ा थोड़ा जब आप लिखना स्टार्ट करेंगे तो आपको लिखना भी आ जाएगा। तो आई होप ये वर्कशीट नंबर वन आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। और नेक्स्ट वर्कशीट आप लोग कल देख लीजिएगा, कल आपको सेकेंड वर्कशीट मिल जाएगी। और इसी तरह से जितनी भी टोटल वर्कशीट्स हैं वो एक एक करके मैं आपको फिफ्टी वर्कशीट्स शेयर करने वाली हूँ, तो प्लीज़ डोंट मिस, आप देखते रहिए। हो सकता है एक दिन में मैं दो या तीन वर्कशीट्स भी अपलोड कर दूँ, तो आप Anita Shikshaa चैनल पे बने रहिएगा। अगर आपको हेल्प मिलती हो तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल मत भूलना, और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स को शेयर करिए और उनको बताइए कि यहाँ पे इस चैनल पे वो सारे चैप्टर्स पढ़ सकते हैं, क्वेश्चन आंसर्स भी पढ़ सकते हैं, और जल्दी ही लाइव क्लासेस भी मैं स्टार्ट करने वाले हूँ। Thank you, have a nice day.